अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Guyton chapter number 64 और इस पार्ट के अंदर हमने बेसिकली पढ़ना है रिगार्डिंग मैस्टिकेशन। अच्छा, आप खाना खाते हो तो फिर आप उस खाने को चबाते हो, तो फिर आप उस खाने को इनगल्फ करते हो, तो उस जो, जो प्रोसेस है मैस्टिकेशन का एग्जैक्टली ये होता किस तरह है, ये हमने इसमें पढ़ना है। अच्छा, अब सबसे पहले तो हम आपको दो टर्म्स बताते हैं रिगार्डिंग कि हंगर क्या होती है और एपेटाइट क्या होती है। अब जो इंट्रिंसिक डिज़ायर फॉर फूड है ना, कि भाई मुझे भूख लग रही है, मैंने कुछ खाना है, तो ये जो भूख है ना, तो इंट्रिंसिक डिज़ायर जो है इसे हम हंगर कहते हैं। तो एपेटाइट क्या है? वो desire for any specific food, specific type of food, कि नहीं जी मैंने अभी कुछ मीठा खाना है, मैंने कुछ नमकीन खाना है। अब मीठा और कुछ नमकीन खाना is two different types of food. तो ये जो the type of food that a person preferentially seeks is appetite. अब ये होता क्या, फॉर इंस्टेंस आप गर्मियों में एक्सरसाइज करके आ रहे हो और आपको ढेर सारी स्वेटिंग हो गई है, तो उसके बाद जब आप इमीडिएटली आओगे तो आपका दिल करेगा कि आप कुछ स्पेसिफिकली कुछ सॉल्टी ड्रिंक पियो, ठीक है। तो जो उस टाइप की जो बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है ना, वो बॉडी की नीड पे डिपेंड करती है। अगर आपको हाइपोग्लाइसीमिया हो गया है, लो शुगर लेवल हो गया है बॉडी में, तो आपका दिल इमीडिएटली करेगा कुछ मीठा खाने को, ठीक है। तो intrinsic desire is hunger and type of food that a person preferential seeks is appetite. अच्छा, अब ये जो मैस्टिकेशन का प्रोसेस है ये एग्जैक्टली शुरू कहाँ से होता है? ये शुरू होता है आपके हायर सेंटर्स, यानी कि ब्रेन से, ब्रेन स्टेम से, हाइपोथैलेमस से, एमिगडाला से। ये वो सारे पार्ट हैं जहां से बेसिकली इंपल्स जाएगी टुवर्ड्स मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन। अच्छा, अब होता है एग्जैक्टली क्या है, पार्ट्स कौन से कौन से हैं? Number one, cerebral cortex. Cerebral cortex में एग्जैक्टली क्या, कौन सा part? Cerebral cortex near the sensory areas for taste and smell. आपके ब्रेन में सेरेब्रल कॉर्टेक्स पे जहां पे टेस्ट परसीव करने का एरिया पड़ा है ना, या जहां पे स्मेल का एरिया पड़ा है, बिल्कुल उसी के साथ एक और एरिया होता है जहां से इम्पल्स जाती है मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन को, मैसेटर मसल्स को, ताकि खाने को, खाने को चबाओ अच्छी तरह, ठीक है। अब आपने खाने को देखा, आपको स्मेल आई, खाना खाया, टेस्ट आ रहा है, तो उसी जहाँ जिस सेंटर में उसकी इंपल्स जा रही है उसके बिल्कुल साथ ही सेरेब्रल कॉर्टेक्स का सेंटर है जहां से इंपल्स जा रही है। इसके अलावा टे-, जो ब्रेन स्टेम के अंदर टेस्ट सेंटर्स हैं, ठीक है, वहां से भी इंपल्स जाती है। To be specific, specific reticular areas in the brain stem taste centres. तो ब्रेन स्टेम के टेस्ट सेंटर्स के साथ में जो रेटिकुलर वो जो नेटवर्क है वहां से भी इंपल्स जाती है।
इसके अलावा हाइपोथैलेमस से भी इंपल्स जाती है। हाइपोथैलेमस में बहुत सारी चीज़ें पड़ी हैं ना, तो हाइपोथैलेमस से भी इंपल्स आएगी। एंड फाइनली एमिगडला, एमिगडला अक्सर रिलेटेड टू इमोशंस होता है। तो ये चार जगह से इंपल्स जाती है via fifth cranial nerve, motor part of fifth cranial nerve. Motor क्यों? क्योंकि मसल को जा रही है तो मसल को तो मोटर चाहिए। Motor branch of fifth cranial nerve ये जाएगी टुवर्ड्स मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन। अब मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन जो है वहां से फिर आप, आप खाने को चबाने लग जाओगे। अब मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन से जब आप चबाते हो तो आपके जो टीथ हैं वो दो तरह के टीथ हैं। आपने एक तो खाने को कटिंग करनी होती है जो भी फूड आ रहा है, और साथ आपने उसकी ग्राइंडिंग करनी होती है। कटिंग हमेशा होती है आगे वाले दांतों से विच आर इंसाइजर्स, और ग्राइंडिंग होती है पीछे वाले दांतों से विच आर मोलर्स। ठीक है, तो जब इंसाइजर्स हैं और एक मोलर्स हैं, इंसाइजर्स कटिंग करेंगे, मोलर्स जो हैं वो ग्राइंडिंग करेंगे। मोलर्स में पावर बहुत ज़्यादा होती है as compare to incisors. Incisors can apply a power of around 55 pounds and molars can inflict a power of 200 pounds. ये बहुत ज़्यादा पावर होती है। ठीक है, तो ये इस तरह होता है। अब ये तो आपको पता चल गया कि सेंटर कौन सा है जहां से इंपल्स आ रही है, फिफ्थ क्रेनियल नर्व से इंपल्स आ रही है और इंपल्स आ रही है मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन को। अब जब ये आएगी तो फिर उसके बाद आप रिदमिकल मूवमेंट्स करते रहोगे फॉर च्यूइंग। ठीक हो गया। अब ये तो एक सिंपल सा प्रोसेस हो गया। अब अक्सर पूछ लेते हैं कि what exactly is chewing reflex. तो च्यूइंग रिफ्लेक्स में हमने पूरा जो च्यूइंग का प्रोसेस है उसको डिस्कस करना है। और ये एक रिफ्लेक्स, अब आप कहेंगे नहीं ये तो वॉलंटरी मूवमेंट है, मैं तो जब खाना खाता हूँ तो मैं तो, तो आप जब खाना खा रहे होते हैं तो आप हर दफ़ा क्या सोच के च्यू कर रहे होते हैं, अच्छा मैंने च्यू कर लिया फिर अब मैं रिलैक्स करूँगा माउथ को, फिर मैं च्यू करूँगा, फिर मैं, एक ऑटोमेटिक सी एक मूवमेंट होती है जो कि चली जा रही होती है। ठीक है, तो वो बेसिकली ये च्यूइंग रिफ्लेक्स की वजह से होता है जो एक ऑटोमेटिक आप खाने को च्यू करते रहते हैं। अच्छा, इसमें एग्जैक्टली होता क्या है इस रिफ्लेक्स में? इस रिफ्लेक्स में ये होता है कि जैसे ही खाना आपके मुंह में आया तो जो बोलस ऑफ फूड है ना, जो माउथ के अंदर आपके अंदर बोलस ऑफ फूड बन गया, वो माउथ की सारी लाइनिंग को लगेगा अंदर। जैसे ही माउथ की लाइनिंग को लगेगा तो फिर वहां पे माउथ के अंदर, आ, उसकी वजह से जो मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन है उसकी रिफ्लेक्स इनहिबिशन हो जाएगी। क्या पहला स्टेप है? जैसे ही बोलस आया मुंह के अंदर उसने मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन की रिफ्लेक्स इनहिबिशन कर दी।
ठीक है, जैसे ही मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन की रिफ्लेक्स इनहिबिशन होगी तो क्या होगा, लोअर जॉ जो है वो ड्रॉप कर जाएगा। जैसे ही मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन की इनहिबिशन होगी तो लोअर जॉ फौरन ड्रॉप कर जाने का ना, अ, मैस्टर मसल्स की रिलैक्सेशन की वजह से। जैसे ही लोअर जॉ ड्रॉप करेगा तो होगा उसकी वजह से मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन में स्ट्रेच आएगा, यानी कि जैसे ही आपका जॉ ड्रॉप करेगा तो अभी अपना जॉ ड्रॉप करके देखें तो आप फील करेंगे कि मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन यानी कि मैस्टर मसल्स में थोड़ी सी स्ट्रेच हुआ है, और आपको पता है जैसे ही मसल स्ट्रेच होता है तो वो रिफ्लेक्सली कॉन्ट्रैक्ट करता है, इसे हम कहते हैं रिबाउंड कॉन्ट्रैक्शन। तो जी reflex contraction of the jaw muscles due to stretch will lead to rebound contraction. ठीक है, अब जैसे ही रिबाउंड कॉन्ट्रैक्शन होगी तो फिर क्लोजर ऑफ टीथ हो जाएगी, यानी कि दांत आपस में मिल जाएंगे। तो क्लोजर ऑफ टीथ होगी तो ये आपने च्यू कर लिया एकदम फूड को, जैसे क्लोजर ऑफ टीथ होगी तो उसके बाद जैसे ही माउथ मुंह बंद होगा तो it will again compress the bolus against the lining of the mouth, और जैसे ही ये दोबारा माउथ की लाइनिंग को पूरा बोलस लगेगा तो फिर वही प्रोसेस रिपीट हो जाएगा, inhibition of the jaw muscles one again, jaw drop one again, and jaw will contract in the form of rebound contraction again. तो ये है च्यूइंग रिफ्लेक्स। अगर मैं क्विकली बताऊं तो हुआ क्या, फूड मुंह में आया, बोलस सारे माउथ की लाइनिंग को लगा, जैसी लाइनिंग को लगा रिफ्लेक्स इनहिबिशन हुई मैस्टर मसल्स की, जैसी रिफ्लेक्स इनहिबिशन हुई जॉ ड्रॉप किया, जॉ ड्रॉप किया तो मसल स्ट्रेच किया, मसल स्ट्रेच किया तो उन्होंने रिबाउंड कॉन्ट्रैक्ट किया, रिबाउंड कॉन्ट्रैक्ट किया तो वापस दांत आके आपस में मिले, जिसकी वजह से दोबारा बोलस अंदर से कंप्रेस हुआ, माउथ की सारी लाइनिंग को जैसी वो बोलस लगेगा तो फिर अगेन से there is reflex inhibition of muscles of mastication, और फिर दोबारा से रिफ्लेक्स इनहिबिशन की वजह से रिबाउंड कॉन्ट्रैक्शन, और ये च्यूइंग का प्रोसेस चलता जाएगा। ठीक है, अच्छा अब इसकी सिग्निफिकेंस क्या है भाई, इस सारे प्रोसेस की सिग्निफिकेंस क्या है? सिग्निफिकेंस इसकी दो है। नंबर वन कि जब आप च्यू करते हैं तो जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के अंदर जो इनडाइजेस्टेबल सेलुलोज मेम्ब्रेन होती है वो ब्रेक हो जाती है। फ्रूट्स और वेजिटेबल की इनडाइजेस्टेबल सेलुलर सेलुलोज मेम्ब्रेन होती है वो अगर हम च्यू नहीं करेंगे तो वो डाइजेस्ट नहीं होगी, तो उसकी इनडाइजेस्टेबल सेलुलोज मेम्ब्रेन को ब्रेक कर देते हैं च्यू करके, यानी कि चबा के। दूसरा ये है कि च्यू करने से सरफेस एरिया जो है वो इंक्रीज कर जाता है फूड का। जब सरफेस एरिया इंक्रीज कर जाता है तो उसके ऊपर डाइजेस्टिव एंजाइम, डाइजेस्टिव सिक्रीशंस बड़े आसानी से उसके ऊपर आके उसको डाइजेस्ट कर लेते हैं। ठीक हो गया, तो ये थी हमारी पास mastication. See you in next.